हलो फ्रेंट स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल कैनिस हेल्थ में जहां पर आपको नएने सेहत से जुड़ी समस्याहों का समाधान मिलता है हेल्थ टिप्स देते हैं हम आपको आज आप जानोगे कैसे आप डायबटीज को कंट्रोल कर सकते हैं मिंटों में कौन सा हो कि छोटे-छोटे बच्चे भी डायबटीज की चपेड में आ रही हैं आमतार पर डायबटीज के पीरिट लोगों को पैरों से समंद्धित समस्याहें भी होती हैं सबसे बड़ी बात यह है कि डायबटीज कभी अकेले नहीं आता है यह जब भी आता है साथ अन्य कई बिमा जाती है क्योंकि इस समस्याह में एड़ना फटी जाती है और अधिक कटने का गाब भी हो सकता है कैब्रिज उनिवर्स्ट्री ने विग्यानों को के एक ऐसे आटोमेटिक डिवाइस की खोज किया जो डायबटीज के मरीजों को लिए वर्दान साबित हो सकता है इस जवाइ को खुद बाखुद कंट्रोल में रखता है जै डिवाइस डायबटीज टाइप टू के मरीजों के खासी राहत लेकर आया है क्योंकि अब उन्हें बार बार इंसुलीन जा इंजक्शन नहीं लेना होगा खबरों के मुताबिक यह अगले साल तक बजार में आम लोगों के ल मनीटर करना शुरू कर देता है डायबटीज जुरूरत पढ़ने पर रेगुलर इंटर्वल पर डायबटीज मरीज की स्किन से एंजुलिश के पैसेज के जरिये बेच से सकता रहता है इसका साई सिर्फ आइफोन जितना ही है इसे कपड़े के नीचे असानी से पहना जा सक करता है फिलहाल डायबटीज की अनुमितिक कीमत नहीं बताई गई है लेकिन इतना तय है कि बारत में डायबटीज के पांच करोड मरीजों के लिए अच्छी ख़बर है ज्यादा लोगों के समय समय पर इसुजिल का इंफेक्शन लगवाना होगा जिसमें उन्हें शिटका मिल जाएगा दूसे तरफ टाइप टू स्टेज में मरीजों को बार कई बार हर गंटे उगलियों में इंफेक्शन के साहरे ब्लड में ग्लूकोज लेवल के जाज करनी होगी यह करन लोगों को इस दर्द में शिकारा दिला देंगे और इसे ब्लड शुगर का लेबल भी द श्काइब करें